नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बना रहे हैं ये खस्ता समोसे। ये समोसे कभी भी आपके गीले नहीं होंगे, आ, बिल्कुल खस्ता रहेंगे, करारे रहेंगे। तो आइए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। खस्ता समोसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे मैदा लिया है एक छोटा बाउल, तेल लिया है एक बड़ा चम्मच, नमक लिया है और अजवाइन ली है। तो सबसे पहले एक बाउल में मैदा डालेंगे, तेल डाल के मोरण करेंगे, मैदे को हाथों से बिल्कुल मैश करेंगे और अजवाइन डाल लेंगे और नमक डाल लेंगे। चारों चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिक्स करेंगे हाथों से। जब तक मिक्स करते रहेंगे जब तक कि जो मैदा है ना मुट्ठी में बनने ना लगे। जब ये मैदा मुट्ठी में बनने लगेगा तो हम इसको गूंथ लेंगे। तो अभी आप देख सकते हो मैंने इसको पाँच मिनट तक इस तरह से हाथों से तेल को यानी मोरन को मिक्स किया है। अब ये इस तरह से बनने लगा है, तो ये बैटर हमारा तैयार है। तो अब हम इसको गूंथ लेते हैं। तो हम मैदे का जो डो है वो साधेंगे। उसके लिए मैंने गुनगुना पानी लिया है और पानी से हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा डाल करके और इसका बैटर सा बढ़िया सा डो तैयार कर लेते हैं। तो ये डो अच्छे से तैयार हो जाएगा। डो तैयार होने के बाद आपको क्या करना है, इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है। और रेस्ट पे छोड़ने के बाद आप देख सकते हो मोरन कितना अच्छा था इसके अंदर। तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी जो मैदा है ना वो बाउल के बिल्कुल भी नहीं चिपका है, सारा का सारा एक जगह इकट्ठा हो गया है। तो अब डो को रेस्ट पे छोड़ देते हैं और इसको 10 मिनट के बाद हम अच्छी तरह से फिर से चिकना करके और मिक्स करेंगे, एकदम चिकना करेंगे। तब तक हम अपना मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। तो जो समोसे के अंदर जो हम स्टफिंग भरेंगे वो यहाँ पे हमने दो बॉयल आलू लिए है, दो बड़े बड़े आलू है, वो बॉयल आलू है, और इनको चाकू की सहायता से मैश कर लेंगे। और यहाँ पे हमने लिया है देखिए मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, काला नमक, सादा नमक और काली मिर्च का पाउडर और हींग चुटकी भर और काजू थोड़े से, हरी मिर्च, धनिया, किशमिश, सारे मसालों को एक एक करके, गरम मसाला और चाट मसाला एक एक करके सभी को डाल देंगे और भून लेंगे अच्छी तरह से। अब लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, गरम मसाला डाल देंगे, जीरा पाउडर भी डाल देंगे।
नमक भी डाल देंगे स्वाद के अकॉर्डिंग। तो सभी मसाले हमने डाल दिए हैं जो जो हमने रखे थे और इस तरफ़ आटा भी हमारा अच्छी तरह से जो है सेट हो गया है। अब हम इसको बहुत अच्छा और अच्छा इस तरह से एकदम स्मूथ चिकना बनाएँगे। मैंने थोड़ा सा तेल करके इसको चिकना करके एक लोई बना लिया है। अब इस लोई को थोड़ा सा आटे से डस्टिंग कर लेंगे और इसको बेलेंगे। तो ये मिनी समोसे बना करके आपको दिखा रहे हैं, बहुत बढ़िया समोसे बने और इतने बढ़िया बने कि आप को क्या बताएँ, बहुत अच्छे समोसे, खस्ता समोसे बने। तो इसी तरह से बेल बेल करके और हम इसको दो पार्ट्स में कट कर लेते हैं। सारे समोसे का जो बैटर था वो बेल लिया है। अब यहाँ पे हम samosa तैयार कर रहे हैं, मिनी samosa. तो इस तरह से अंगुलियों पर एक साइड को लपेटेंगे और फिर दो अंगुलियों पर दूसरी साइड को इस तरह से फोल्ड कर देंगे। पहले देखिए यहाँ पे कॉर्नर पे पूरा पानी चिपका हुआ होना चाहिए। जो कॉर्नर हमने फोल्ड किया ना वो बिल्कुल पानी से चिपकी हुई होनी चाहिए। और अब यहाँ पे जो जॉइंट है ना उसको आप दबा दीजिए हल्का हल्का हाथों से। तो ये बिल्कुल पैक हो गया अच्छी तरह से। अब हम इसके अंदर जो है इसको इस तरह से चिमटी से, जो हमारा जॉइंट का एरिया है ना उसको मैंने चिमटी से बिल्कुल अच्छी तरह से दबा दिया है। बिल्कुल भी खुलने वाला नहीं है, कहीं से भी ये नहीं खुलेगा। और बीच में मसाला ऐड कर देंगे और फिर पूरे कॉर्नर पे इस तरह से इसको पानी से करेंगे। तो कॉर्नर पे आप चारों तरफ इस तरह पानी लगा लीजिए। पानी लगाने के बाद बीच के पार्ट्स को पकड़ करके और थोड़ी सी सीधा से इसको फोल्ड कर ले, चिपका ले इस तरह पहले बीच में से चिपकाएं, फिर इस तरह से साइडों से चिपका लें और ये आपका जो samosa है वो तैयार हो जाएगा। मिनी samosa, छोटा सा samosa हमने बुलाया है और छोटे छोटे समोसे घर पे आप बना सकते हो आसानी से। नीचे की साइड को अच्छी तरह से दबा दबा के और पैक कर ले कि आपका नीचे से खुलना बिल्कुल नहीं चाहिए। इसी तरह से सारे समोसे तैयार कर लिए हैं और इस तरफ हमारा तेल भी गर्म है तो तेल की हीट को चेक कर लेते हैं। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, बिल्कुल जैसे हल्की हल्की हीट लगे ना हाथ पे तो वो तेल आपका गर्म है। तो गर्म तेल में इस तरह से सारे समोसे छोड़ देंगे और समोसों को एक मिनट तक बिल्कुल नहीं हिलाएंगे। एक मिनट के बाद में ये धीरे धीरे हम इनको पलट देंगे और उलट पलट करके लगभग पाँच से सात मिनट तक बिल्कुल स्लो गैस पे और इसको इनको अच्छी तरह से पकाएंगे। अब आप देख सकते हैं इनको पकाते हुए मुझे लगभग दो से तीन, दो मिनट हो गए हैं तो इनको पलट देते हैं और पलटने के बाद फिर दो से तीन मिनट एक साइड और सेकेंगे, फिर दो से तीन मिनट दोनों साइड में सेकेंगे पलट पलट के। तो इस तरह से पाँच सात मिनट तक आप कंटिन्यूसली इनको सेकेंगे। तो इस तरह से बहुत अच्छे देखिए ब्राउन, गोल्डन ब्राउन कलर के सीख करके तैयार हो गए हैं। तो अब हम अपने सारे समोसों को बाहर निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी तेल के अंदर कोई भी मसाला नहीं निकला है। बहुत अच्छे फ्राई हुए, बहुत अच्छे बने हैं छोटे-छोटे समोसे। तो आप भी अपने घर पे इस तरह से बनाएं समोसे और सब घर में सबको खिलाएं और जो भी आपका एक्सपीरियंस हो हमारे साथ शेयर करें। तो सारे समोसे निकाल लेते हैं और समोसे के साथ मैं आपको चाट की रेसिपी बता रही हूँ। और तो आप अपने घर पे चाट भी बनाइएगा, समोसे के साथ खाइएगा। तो आइए चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए समोसे कितने बढ़िया हैं। अब आप देख सकते हो, मैंने आपको इसको तोड़ करके दिखा दिया है और इसको टेस्ट चेक कर लेती हूँ मैं। तो इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया है, मुझे तो बहुत बढ़िया लगा, आपको भी बहुत बढ़िया लगेगा। तो आइए इसका अभी चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। यह है इमली की चाट और बहुत ही बढ़िया, बहुत स्वाद में, बहुत ही टेस्टी चाट है। तो आप ये चाट अपने घर पे बना सकते हो, बहुत ही आसान सी रेसिपी है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक लीटर पानी लिया है, एक से एक लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा ही है, कम नहीं है। और यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम इमली को उसके बीज निकाल दिए हैं और इस तरह से इसको पानी के अंदर डिप कर दिया है। अब पानी में उबाल आने देंगे और इमली को, इमली का जो पल्प है इस तरह से पानी में बन जाएगा। तो इसको हमें लगभग 10 से 15 मिनट तक बॉईल करना है। तो 10 से 15 मिनट बाद आप देखेंगे तो इमली का जो पल्प है वो निकल जाएगा और जो हमारा पानी है वो आधा हो जाएगा। तो पानी आधा हो गया है, जो गाढ़ा हो गया है पल्प भी। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और पल्प को छान लेते हैं। लगभग मैंने इसको 15 मिनट तक पकाया है। तो आपको भी 15 मिनट तक इसको पकाना ही होगा, तब ये पल्प बन जाएगा। तो आप इसको छान लें, छान करके थोड़ा सा ठंडा होने दें। उसके बाद दूसरी ओर कढ़ाई में जो तेल टिका दें और फ्राई पैन हम इसके फ्राई करेंगे। तो मैंने एक बड़ा चम्मच तेल लिया और कढ़ाई में डाल दिया है। तेल गरम होते ही जीरे से चेक कर लेंगे, थो, थोड़ा सा जीरा डाल दें तो तेल गरम हो गया है। तो हम इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और इमली का पल्प डाल देंगे। तो ये इमली का पल्प डाल देंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इमली का पल्प है। और इसके अंदर मसाले डाल देंगे, लाल मिर्च और गरम मसाला पाउडर, चाट मसाला, काला नमक, सेंधा नमक और जीरा पाउडर, सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गरम मसाला, चाट मसाला दोनों ही डालें, काली मिर्च का पाउडर भी डालें, तभी आपकी चाट है जो स्वादिष्ट बनेगी। जब उबाल आ जाएगा चाट में तो हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ डाला है मैंने 250 ग्राम, क्योंकि मेरे पास इमली भी 250 ग्राम थी तो 250 ग्राम ही गुड़ डालना है हमें। जितनी आपकी इमली होती है उतना ही आपको गुड़ चाहिए होता है। अब मैंने इसको 10 से 15 मिनट तक कंटिन्यूसली पका लिया है और ये गाढ़ी भी हो गई है और बिल्कुल ख़राब होने वाली नहीं है अब ये। और जितनी गाढ़ी आपको दिख रही है ना उससे डबल गाढ़ी हो जाएगी जब ये ठंडी होगी तो। तो इसके अंदर डाल देते हैं थोड़े से काजू और थोड़े से मगज़ के बीज। ये ऑप्शनल है, आप इसको स्किप कर सकते हो। मुझे तो अच्छे लगते हैं क्योंकि जो हलवाई लोग हैं वो ऐसे बनाते हैं, इसके अंदर खारक डालते हैं, किशमिश डालते हैं, काजू डालते हैं, तो मैंने डाल दिए हैं। अच्छी भी लगती है, लुक में भी अच्छी लगती है, देखने में भी, तो मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो हमारी जो चाट है बन करके तैयार है। देखिए कितनी गाढ़ी होने लगी है अब ये थोड़ी सी ठंडी हुई है, जब ये पूरी ठंडी होगी ना तो बहुत गाढ़ी हो जाएगी। तो अब हम एक कंटेनर लेते हैं और उसमें डाल देते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में।
तो आप देख सकते हैं कंटेनर के अंदर कितनी गाढ़ी हो गई है और ये कितनी बढ़िया लग रही है चाट।
और दोस्तों, आज हम बना रहे हैं ये घर की चाट, होममेड चाट रेसिपी। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया चाट बन करके तैयार हुई है हमारी।
तो आप भी अपने घर पे चाट बनाइएगा, जो भी आपका एक्सपीरियंस है हमारे साथ।
साथ शेयर कीजिएगा।
और इसे हम लगभग आठ से दस दिन या सर्दियों में दस से पंद्रह दिन तक यूज करते हैं।
मेरी चाट तो बहुत बढ़िया बनी है, आपकी चाट कैसी बनी ये मुझे ज़रूर बताइएगा।
ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती।
और मसाला जो जो मैंने डाला है डालना आप मत भूलिएगा, तो आपकी चाट भी बेटर बनेगी, बढ़िया बनेगी।
तो आप इसे अपने घर पे बनाएं, जो भी आपका एक्सपीरियंस हो, बहुत बढ़िया हमारी चाट बनकर के तैयार हुई है और इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आया है।
Thanks for watching, थैंक यू.
तो जो मसाले हम डाल रहे हैं वो डाल करके आप अपने घर पे चाट बनाएं और जो भी आपका एक्सपीरियंस हो हमारे साथ शेयर करें।
आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमें सपोर्ट करें।
तो आइए चाट बनाना स्टार्ट करते हैं।
थैंक यू very much.